पहला सत्र होता है, या जब लोगसभा चुनाव के बाद नई सरकार का गठन होता है, तो उसके बाद के पहले सत्र को राश्टपती संबोधित करते हैं, आप स्वयम आठवी बार की सांसद हैं, आडवाने जी बहुत वरिष्ट सांसद यहां बेटे हैं, और भी अन्य ऐसे अ आभा निराली है, कुछ लोग पूच सकते हैं, क्या आप इसे निराला कैसे कहती हैं, मैं आपको आपके माध्यम से बताना चाहूंगी, कि महाभारत का एक प्रसंग है, जब युद्ध समाथ हुआ, तो धर्मराज युधिष्टर भीष्म पितामह के पास पहुँचे, वो की शेया पर लेटे थे, उन्होंने हाद जोड़कर पड़ाम किया और कहा पितामह, आप हमें सफल शासन के सूत्र बताईए, तो पहला सूत्र पितामह ने बताया कि सुनो लिधिष्टर, कभी अतीद को कोस कर अपनी जिम्मेदारी से बरी मत होना, अगर अतीद अच्छा हो तो लोग उसे बदलते ही क्यों, लेकिन अतीद की गलतियों से सबक लेते हुए उन्हें सुधार कर आगे बढ़ना, अध्यक्ष जी आपने इस भाशन को राश्वती जी के साथ आसंदी पर बेट कर सुना है, आपने पाया होगा, कि इस अभी भाशन के एक प्रिष्ट से ल स्याओं से जूज रहा है, उनको निराकरन करने की हमारी क्या दृष्टी है, केवल उसका खुला साथ है, अध्यक्षी एकाज पहरा में हमने कुछ आखड़े जरूर दिये हैं, लेकिन वो आखड़े ऐसे हैं, कि यदि UPA सरकार अपनी और से आर्थिक सर्वेक्षन पेश कर तो वो आखड़े जसके तस आते, क्योंकि वो प्रामानिक हैं, सरकारी हैं, अधिक्रित हैं, अगर उन आखड़ों को ये साथी अपने पर आक्षे पमानते हैं, तो फिर मुझे जनकवी दुश्यंत की वो दो पंग्तियां, जिनमें उन्होंने व्यंग किया है, वो कहनी हों और मैं आज ये कहना चाहूंगी कि इस जनादेश ने भारत की राजनीत में एक नया आयाम जोड़ा है, ऐसा नहीं है कि ऐसे जनादेश पहले नहीं आए, इससे भी बड़े बड़े आए, 1984 में कॉंग्रेस को 400 से ज़्यादा सीटे मिली, 1980 में भी 300 से ज़्यादा सीटे मिली लेकिन इसको मैं नया आयाम क्यों कह रही हूँ, क्योंकि 1984 के बाद देश में एक परिवर्ता नया, जिसमें किसी भी दल को अपने तोर पर पूर्ण भहुमत नहीं मिला करता था, और भारत की राजनीतिका विश्लेशन करने वाले राजनीतिक पंडित, ये कयास लगा रहे कि आगे कम से कम 20 वर्ष तक ये संभव नहीं होगा, और इसलिए जब हम अपने तोर पर 272 प्लस की बात करते थे, तो कुछ अचंबित होते थे, कुछ उपहास करते थे, और कुछ हम से पूछते थे, कि स्टेट के स्टेट आपके खाली पड़े हैं, आप 272 कैसे लाएंगे मुझसे अगर किसी ने पूछा तो मैंने हसकर के वल एक कहा, 16 मई को देखना, और अद्धिक्षी आप साक्षी हैं, जब 16 मई को चुनाव परिणाम आने लगे, तो लोगों ने देखा, हिमाचल में 4 में 4, उत्तराखन में 5 में 5, दिल्ली में 7 में 7, राजस्थान में 25, अद्धिप्रदेश में 29 में से 27, 36 गड़ में 11 में से 10, और जब उत्तरप्रदेश खुला, तो 80 में से 33 पाते ही भारतिये जनता पार्टी बहुमत का आंकड़ा पार कर देए, 282 सीटें हमें भाजपा के तौर पर मिली, और 336 सीटें हमें अपने सहयोग इदल के साथ, इसक और दूसरा कारण था कि श्री नरेंद्र मोदी के नेत्रतों में भारतिये जनता पार्टी को लोगों ने विकल्प के रूप में स्विकार कर लिया, और इसलिए जाजपात की दिवारे ढ़े गई, उम्मीदवार गौन हो गई, और लोगों ने लाखों लाख के अंतर से हम को जिताया, लेकिन आपके माध्यम से मैं कहना चाहूँगी भाई तारिकनवर जी को भी, हम जानते हैं, जितनी बड़ी विजय, उतनी बड़ी जिम्मेदारी ही, इसलिए इस विराट जीत को हम विनम्रता के साथ स्विकार करते हैं, अब्दिक ची कहा गया जितनी बड़ी जितनी बड़ी जानते हैं, और खरा उतरने के लिए जरूरी था, कि हम पिता में का दूसरा सुतर सुनते हैं, घलतियों से सबक लेने का, तो वो घलतियां क्या थी, इसके लिए हमने उन कारणों की पहचान की, जिसके कारण इस देश में जन आक्रोश उमड़ा था, ऐसे दस कारण हमें दिखाई दी अध्यक्षी, पहला कारण था महंगाई की मार, दूसरा कारण था घोर भ्रषटाचार, तीसरा कारण था घोटालों की भरमार, चौथा कारण था किसानों का हाहाकार, पांचवां कारण था बंद कारोबा, छटा कारण था मंद व्यापार, सात्मा कारण था युवा बेरोजगा, आठमा कारण था किशानों से महिलाओं से दुराचाप, और नौवा कारण था संस्थाओं से दुर्यभार, और दस्मा कारण था अध्यक्षजी सैनिकों के साथ सीमा पर अत्याचाप। इन दस कारणों को जब हमने चन्नित किया तो हमने कहा कि एक-एक कारण का हम संग्यान लेंगे और इस अभी भाशन में ये बताएंगे कि हम इन कारणों को कैसे समात करना चाहते हैं और मुझे खुशी है कि हमने एक-एक का संग्यान लिया महंगाई की मार का संग्यान हमने लिया अभीभाशन के पैरा आठ में और हमने दो बातें कहीं पहला खाद्य पदार्थों की कीमतों को बढ़ने से रोकना मेरी सरकार की सर्वोच प्रात्मिक्ता होगी और दूसरा मेरी सरकार जमा खोरी और काला बाजारी को रोकने के लिए प्रभावी कदम उठाएगी यानि अपनी प्रात्मिक्ता तई करते समय उस आम आदमी और उस आम औरत को जिसकी रस्वोई पर मार पड़ती थी हमने अपनी प्रात्मिक्ताओं में सबसे उपर रखा और उसको खत्म करने के उपाए के रूप में काला बाजारी और जमा खोरी दोनों को रोकने के प्रभावी कदम का जिक्र किया दूसरा कारण मैंने बताया घोर भिष्टाचा पैरा तेईस में हमने उसका जिक्र दिया मेरी सरकार देश को भिष्टाचार और काले धन जैसी बुराई से छुटकारा दिनाने के लिए एक तृत संकल्प है इस दिशा में पहले कदम के रूप में विदेशों में जमा काले धन का पता लगाने के लिए सरकार ने विशेश जांचदर का गठन कर दिया है विदेशी सरकारों के साथ सक्लिय रूप से कारे करते हुए इस पर ठोस कारवाई की जाएगी यानि भिश्टाचार को समात करने का संकल्प भी दिखाया और जो काम किया है उसका उलेक भी किया तीसरा मैंने कह ता घोटादू की भरमाद उसका संग्यान हमने पहरा 21 में दिया मेरी सरकार एक साफ सुथरा और कुशल प्रशासन पढ़ान करने के लिए कृत संकल्प है सरकार पारदर्शी प्रणाली कायम करने और सरकारी सेवाएं समय पर महिया करने पर बल देगी आप जानती है अगर कारेप्रणाली पारदर्शी हो जाए इटेंडरिंग हो रही है, इगवननस हो रही है, सब कुछ ऑनलाइन पढ़ा है, तो घोटालों की गुंजाईश ही नहीं रहती, इसलिए हमने अपना संकल्प दोहराया, कि हम साफ सुथरा प्रशासन देंगे, और प्रणाली को पारदर्शी बनाएंगे, चोथी बात मैंने कह प्रशान बहुती विशम परिस्टी में हैं, और हताशा के कारण कुछ तो आत्मत्या करने के लिए मजबूर हो गए, मेरी सरकार इस दुर्भाग्यपूर्ण हालात को पूरी तरह बदलने के लिए प्रतिबद्ध है, विज्ञानिक तरीके और कृशी प्रद्योगी की अप बनाकर खेती को लावकारी उद्यम में बदलने के लिए उपाय किये जाएंगे, अध्यक्षी आप जानती हैं, अपने हैं कहा जाता था उद्यम खेती मद्यम बान, जितने भी पेशे हैं उन में सबसे उपर खेती को माना जाता था, लेकिन आज हालत यह गई, कि खेती आयन कर रहे हैं, आंध्र प्रदेश के किसान क्रॉप हॉलिडेस की गोशना कर रहे हैं, क्योंकि जितना उन्हें मिलता है वो लागत से कहीं कहीं कम है, इसलिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, कि आत्महत्याओं को रोकने के लिए, खेती को लावका उद्यम बनाने के लिए हम कुछ करें, तो हमने दोनों बाते कहीं, हमने अपनी प्रतवज़ता भी जताई, किसान को इस विशम परिसिती से निकालने की, और हमने ये भी कहा, कि हम विज्ञानिक और प्रद्योगी के काइस्तिमाल करके इसको वापिस लावका उद्यम बनाएंगे, पांचमें बात म उसका संग्यान हमने पैरागशबीस में दिया, मेरी सरकार एक ऐसा नीतिकत वातावरान तयार करेगी, जिसमें स्थाइप हो, और जो पारदर्शी तथा निश्पक्छो, वियवसाय करने को आसान बनाने के लिए सुधार किये जाएंगे, अद्धिक जी आप सोहम साक्षी ह इस बात की, कि पुराने पांच वर्षों से ऐसे लगता था जैसे देश ठप हो गया है, कुछ चल नहीं रहा था, लेकिन हमारे सामने ये चुनौती है, इस ठप देश को खड़ा करने की, खड़ा करके चलाने की, और चलाने के बाद दोडाने की, और मुझे खुशे है, कि जो तीन मंत्र हमारे प्रधान मंत्री ने रखे, स्किल, स्केल और स्पीड, जिसका जिकर इसमें भी आया है, उसके माध्यम से हम इस देश को खड़ा भी करेंगे, चलाएंगे भी, और बहुत जल्दी दोडाएंगे भी, इसका एक अभिप्राई इस अभिवाशन में दिया और व्यापार धांचा मजबूत किया जाएगा, ताकि कारोबार तंचालन समय तथा लागत में कमी लाई जा सके, आप जानती हैं दिख्षी के व्यापार का सीधा रिश्टा किसान की खुशाली से होता है, और व्यापार का सीधा रिश्टा उद्यमी की खुशाली से होता ह अगर आपका manufacturing sector खुश है तो वियापार खुश है अगर किसान की जेब में पैसा है तो वियापार खुश है और उन दोनों के हालात बदलने के लिए हमने कहा है कि हमारा वियापार जो आज मंद है वो केवल भारत में ही नहीं बढ़ेगा बलके वैश्वियू के वियापार में हम प्रसपरदा लाने के लिए तैयार हैं इसका उल्लेक इसमें अभिभाशन में किया गया है साथवा मैंने कहा था युवा बेरोजगार उसका संग्यान हमने इसके पैरा बार्य में हमने कहा है कि मेरी सरकार केवल युवा विकास की संकरपना की बजाए युवा संचालित विकास विवस्था पिदान करेगी और हमने कहा है कि मेरी सरकार हरहात को हुनर के उद्देश से औपचारिक शिक्षा और कौशल विकास के बीच की बाधाओं को दूर करने का प्यास करेगी मेरी सरकार हुनरमंद भारत के लक्ष से नैशनल मल्टी स्कल्स किल्ड मिशन भी चुरू करेगी आप जानती हैं कि बेरोजगारी केवल सरकारी नौकलियों से दूर नहीं हो सकती है उसके लिए हमारे योजन में कोशल का विकास करने की बहुत आउशक्ता है और इसलिए हमने नाम दिया कि भारत जाना जाएगा एक हुनरमंद भारत और बहुत बार पढ़ है इसके आड़े आती है इसलिए हमने का कि वो जो बीच का अंतर है हम उसको भी खत्म करेंगे लेकिन एक मल्टी स्किल मिशन हम लागू करेंगे जिसमें हम अपने युवाओं में और युवापतिभाओं में तरह तरह के कोशल का दिकास कर सकें ताकि स्वरोजगारी हो करक है यह हमारा अभी प्राय इस अभीभाशन में है आठ्वी बात में ने कही थी महिलाओं से दुराचान उसका संग्यान हमने पैरा उन्नीस में लिया मेरी सरकार समाज के विकास और राष्ट की समृध्धी में महिलाओं की महत्पूण भूमिका को स्विकार करती है वो संसद और राजविधान सभाओं में महिलाओं को 33 शत आरक्षन उपलब्ध कराने के लिए वचन बद्ध है बेटी बचाओं और बेटी पढ़ाओं की प्रतवधता के साथ मेरी सरकार बालिका को बचाना और उसकी शिक्षा के लिए व्यापक जनभियान आरम करेगी मेरी सरकार महिलाओं के विरुद्ध हिंसा को बिल्कुल सहन नहीं करने की नीती अपनाएगी और उसके प्रभावी कार्यान मेरेन के लिए दानभिक नहीं प्रणाली को समुचित रूप से मजबूत किया जाएगा अध्यक्षी मैंने इस बात को बार बार कहा है कि यदि हम महिला का उत्थान चाहते हैं और उसका कल्यान चाहते हैं तो चार चीजें ज़रूरी हैं शिक्षा, सुरक्षा, आर्थिक स्वावलंबन और राजनेतिक सषट करना जहां तक शिक्षा का सवाल है हमने कहा है बेटी पढ़ा हुए यह का भियान बनेगा हमारे लिए जहां तक सुरक्षा का सवाल है हमने कहा है Zero Tolerance Against Women's Violence हमने Zero Tolerance कहा है हिंसा को बिल्कुल सेहन नहीं करेगी Zero Tolerance की नीती अपनाईगी जहां तक सुरक्षा का सवाल है आर्थिक स्वावलंबन के लिए हमने यहां कहा है कि वो देश के विकास में बराबर की भागीदार होगी और जहां तक राजरेत एक सशक्तिकरण का तालूख है हमने 33 प्रत्यात आरक्षन की बात की अध्यक जी महिला सशक्तिकरण की बात तो बहुत पार्टियां करती है लेकिन हमने पिछले एक महिने में इसको कर दिखाया है गुजरात में मुक्षमंत्री का पद खाली हुआ हमने एक महिला मुक्षमंत्री को वो पद दिया हमारी कैबिनेट बनी 23 कैबिनेट मंत्रियों में से 6 कैबिनेट मंत्री यानि 25% का हिस्सा हमने महिलाओं को दिया एक महिला ने ये स्पीकर कापद खाली किया हमने आप जैसे गरिमा माई ब्यक्तित को इस पर सुचो भी इसलिए मैं कहना चाहती हूँ कि कहना और करना एक अलग चीज है हमने अगर यहां 33% की बात की है तो मैं यह कहना चाहती हूँ इस समय सोनिया जी नहीं बैची और खडगे जी बैचे हैं खडगे जी आपकी पार्टी ये विधेयक राजसभा में लेकर आई थी और हमने समर्थन किया था मैं आपसे आश्वासन चाहती हूँ कि जब मेरी पार्टी इस विधेयक को यहां लेकर आए तो आप समर्थन करें क्योंकि मेरा ये निश्चित तोर पर मानना है आप सारे काम कर दें लेकिन अगर महिला को राजनीत रूप से आप सशक्त नहीं करेंगे तो आपकी बारिक्षमताएं भी कम हो जाएंगे इसलिए 33 प्रत्षत का आरक्षन का विधेयक पास करने वाली ये 16 लोगसभा होनी चाहिए बहुत सी लोगसभाएं किसी ना किसी मील के पत्थर विधेयक के लिए जानी जाती है और ये 16 लोगसभा मील का पत्थर विधेयक महिला आरक्षन का पारित करे इसके लिए मैं तमाम साथियों से निवेजन करती हूँ क्योंकि जितने इजर बैचे हैं ये सब अलग-अलग से कही चुके हैं कि महिला आरक्षन के पक्षमे है तो हमने जो करके दिखाया है ये भी हम करके दिखायेंगे कि सोलमी विधान सभा में महिला आरक्षन विधेक पारित करा के हम 33 प्रतिशत का आरक्षन संसद और विधान सभाओं में उन्हें देने का काम था बहुत ज़ंजवाद नौई बात मैंने कही थी संस्थाओं से दुर्व्यभार उसका संग्यान हमने पैरा 20 में दिया भारत संग्य विवस्था वाला देश है परंतु काफी वर्षों से इसकी संग्य भावना को कमजोर किया गया है राज्यों और केंद्र को सामजस्थ सिपूंड टीम इंडिया के रूप में काम करना चाहिए राश्ट्रिय मुद्दों पर राज्यों के साथ सक्रियता से कायर करने के लिए मेरी सरकार राश्ट्रिय विकास परिशद अंतर राज्य परिशद जैसे मंचों को पुने सरक्त बनाएगी अध्यक्षी संगिय धाचा इस देश के समयधान का मूल प्रान है इसी तरह से संस्थाएं सीवी सी, सीएजी, सीवी आई ये वो लोकतंत्र के खंबे हैं जिने निश्पक्षता से काम करने का आधिकार होना चाहिए और संग और राज्यों के बीच में टकराओ इस देश के लोकतंत्र के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है इसलिए हमने कहा है कि ये जो परिशदें बनी हैं हम इनका पुनर गठन करेंगे और इनको एक सशक्द टीम इंडिया के रूप में खड़ा करेंगे दस्वा बिंदू मैंने कहा था सेनिकों के साथ अत्याचार उसका संग्यान हमने पैरा बायालीस में दिया है मेरी सरकार अपने वीर एवं निस्वार्थ सेनिकों के रिण को चुकाने के लिए सब कुछ करेगी एक राश्टिय सरकार अपने सेनिकों के पराक्रम का सम्मान करने के लिए राश्टिय युद्ध समारक बनाएगी एक रेंक एक पेंशन योजना लागू की जाएगी अध्यक्ष जी जो देश अपने शहीदों को भूल जाता है या शहीदों का अपमान करता है वो देश बरबाद हो जाता है और इसलिए हमने ये कहा है कि हम युद्ध समारक बनाएगी और हमने शब्ध इस्तेमाल क्या सब कुछ करेगी अपने वीर और निस्वार तसेनिकों के समान के लिए ये सरकार सब कुछ करेगी इस अपनी फ्रत्वत इता को हमने पैरा बयालिस ने लिया अध्यक्ष जी जो दस बिंदू हमने चिन्नित किये थे उन दस बिंदूों पर हम क्या करेंगे कैसे आगे वड़ेंगे इसका जिक्र मैंने आपके सामने किया लेकिन इसके इलावा भी कुछ बहुत अनूठी पहले हैं जिनका जिक्र हमने इस अभिभाशन में किया है कल खड़े जी आप बोलते हुए कह रहे थे कि दो दो शब्द लिख दिये योजना तो बताई ने आप बहुत वरिष्ट सांसद है सरकार में भी रहे हैं आप ये जानते हैं कि राश्पती अभिभाशन के बाद बजट आता है और ये परंपरा है कि राश्पती अभिभाशन में केवल दिशा दिखाई जाती है बजट में योजना लाई जाती है और उन योजनाओ को अमली जामा पहनाने के लिए राशी भी आवंटित की जाती है इसलिए थोड़ी सी प्रतिक्षा कर गए उस बजट की जिसमें योजनाओ का खुलासा होगा लेकिन इस राश्पती अभिभाशन में भी हमने कुछ बड़ी योजनाओं बताइंगे मैं आपसे पूछना चाहती हूँ हमने कहा है हम हर राशी को आयाइटी देंगे क्या योजना नहीं है हमने कहा है हर राशी को आयाइम देंगे क्या योजना नहीं है हमने कहा है हम हर राशी में एम्स जैसे अस्पताल का निर्मान करेंगे, क्या ये योजना नहीं है? हमने कहा है, हम विश्वस तरिये सुविधाओं से लेस सो नए शहर बनाएंगे, क्या ये योजना नहीं है? हमने कहा है कि स्वरणिम चत्रवुज राजमार्गों जैसी योजना के तर्ज पर हम रेल का एक हीरक चत्रवुज बनाएंगे क्या ये बड़ी योजना नहीं है और हमने कहा है कि हम गंगा का पुनुरुद्धार करेंगे क्या वो बड़ी योजना नहीं है खड़ गे जी यह पूरे बोल देते हैं आपको इतनी तकलीब नहीं होती थी एक्स्पेइन करें अध्यक्ष जी आज मुझे अपने आज मुझे अपने कुछ साथियों की याद आ रही है जो सदन में नहीं है समाजवादी पार्टी के रेवती रमन सिंगी वाम पंथी प्रबोध पांडा और मेरे साथ ही शाहनवाज हुसेन कोई सत्र ऐसा नहीं भीता जिसमें इन तीनों को लेकर मैं पुनुरुद्धार के लिए हम बार बार एक कहते थे बाद प्धान मंत्री जी गंगा को अविरल और निर्मल बहने दो लेकिन आज मुझे खुशी है कि हमने गंगा-पणरुद्धार का अलग मंत्रा ले स्थापित किया है क्यों? क्योंकि गंगा हमारे लिए नदी नहीं है गंगा हमारे लिए माह है और मुझे खुशी है ये बात कहते हैं जो सांसद उस दिम केंडरी कक्ष में बैठे होंगे जब जापान के प्धान मंतरी आये थे तो उन्होंने बोलते हुए गंगा पर गंगा अधर रिवेर्स ऑल्सो लिखें थे बता है आप बैठेंगे एक मिनट थम्भी दुरेजी मंत् जलसंसादन नभी विकास और गंगा पुन्रुद्धार एक मिनट उस मिनिस्ट्री का नाम है एक हमने जो मंत्राले आगे वह समझ गए ना वह मान दे मंत्राले का नाम ही है मंत्राले का नाम है जलसंसादन नभी विकास और गंगा पुन्रुद्धार इसलिए गंगा को हमने एक अलग मेहत दिया और मुझे इस से भी ज्यादा खुशी इस बात की है कि गंगा पुनुरुद्धार का काम हमें बहने भारती जी को सौंपा है जिन्हों ने अपना जीवन गंगा जी के प्रती समर्पित कर दिया मैं कह रही थी कि उस दिन जापान के प्रधानमंत्री ने केंद्रिये कक्ष में गंगा जी को गंगा मया कहकर जिस समय संबोधित किया था तो करतल धनी से केंद्रिये कक्ष गूंज हुआ था इसे लिए मैं मैं कह रही हूँ मैं आ रही हूँ आप ठीक कह रहे हैं आप आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं हिंदुस्तान की तहजीब को आप लोग प्लीज आप लोग चुप रहे हैं आप लोग क्यों बोलते हैं हिंदुस्तान की तहजीब को गंगा जमुनी तहजीब कहा जाता है इसलिए मैं बिल्कुल सही आपने बात कहिए हम गंगा जमुनी तहजीब के लिए जब हमने कहाना कि सारे नदी विकास लेकिन गंगा के लिए चुकि अलग महकमा बना है इसलिए मैंने उसका जिक्र किया गंगापन रुद्धार का अध्यक जी कल खड़गे जी ने बोलते हुए कहा कि कुछ नहीं है ये तो मार्कीटिंग की सफलता है और अगर किसी को सीखना है तो मार्कीटिंग भीजे पीसे सीखे खड़गे जी मैं आपको बताना चाहती हूँ मार्कीटिंग का एक बुनियादी सिख्धान थै प्रोड़क्ट अच्छा होना चाहिए अगर प्रोड़क्ट अच्छा नहीं होगा तो मार्कीटिंग होई नहीं सकती है अगर प्रोड़क्ट अच्छा नहीं होगा तो मार्कीटिंग होई नहीं सकती है प्लीज सुष्वाजी मार्कीटिंग की कोशिश आपने भी की लेकिन हमारा प्रोड़क्ट जनता के मन को भागया इसलिए ये मार्कीटिंग की सफलता नहीं प्रोड़क्ट की विशेशता है अध्यक जी अब मैं विदेश नीति पर थोड़ी बात करना चाहूंगी पैरा तरतालिस में हमने उसका जिक्र किया है और तीन शब्दों का इस्तिमाल किया है मेरी सरकार एक सशक्त आत्म निर्भर तथा विश्वास से भरपूर भारत का निर्मान करने और देश को राष्टों के समुदाए में उसका सही स्थान दिलाने के लिए वचंद थे मैं स्वेमिस विभाग को देख रही हूँ और मैं कह सकती हूँ आपसे कि रातो रात दुनिया में भारत का महत्व बढ़ गया है जो अखबारों में खबरे छप्ती थी इंडिया सक्से स्टोरी जोवर अब उनको लगने लगा नहीं भारत की संभावना वापिस लोटी है भारत का पुटेंशल वापिस लोटा है और मैं आपसे बताओं भारत में कौन सबसे पहले आए भारत के प्रधानमंत्री कहा सबसे पहले जाएं इसके लिए एक दोड़ लगी हुई है और ये एक शुब संकेत है क्योंकि बाकी के देश हमारी प्रगती में भाजीदार बनकर अपनी प्रगती भी करना चाहते हैं और हम इस शुब संकेत का सूत्र पकड़ कर आगे बढ़ेंगे और अंतर राश्टिय समुदाय में भारत की नाक मुची करेंगे ये हमारी प्रगता और इसी सूत्र को जब हम आजे ले जाते हैं तो मुझे आदर्नी अटल विहार इवाजपेजी की दो पंक्तियां याद आती है उन्होंने स्वेम बोली थी स्वपन देखा था कभी जो आज फिर धड़कन में है इक नया भारत बनाने का इरादा माना अध्यक्षी उस नए इरादे को बनाने का ही संकल्प इस अभिभाशन में लिया गया है और मैं आपके माध्यम से देश को विश्वास बिलाती हूँ कि देश की जनता का आशिरवाद लेते हुए और हमारे तमाम विपक्षी साथियों का सहयोग लेते हुए हम इस इरादे को पूरा करेंगे और यही विश्वास बिलाते हुए राजीव रूरी जी ने जो प्रस्ताव कल रखा था उसका समर्थन करती हूँ